हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है the undeserved reward. इसके ऑथर हैं Premchand. सबसे पहले हम लोग टॉपिक को समझते हैं। तो यहाँ पे ऐसे रिवॉर्ड की बात की जा रही है जिसका कोई हकदार नहीं है, तब भी उसे वो रिवॉर्ड मिल रहा है। इस स्टोरी में हम देखेंगे कि किसे ये रिवॉर्ड मिल रहा है। इसमें तीन मेन कैरेक्टर्स हैं। सबसे पहले हैं Premchand, ये इस कहानी के नरेटर हैं और इस कहानी के ऑथर भी। दूसरे हैं डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर, जो कि एक गवर्नमेंट ऑफिसर है, और तीसरे हैं बलदेव, ये Premchand के चाइल्डहुड फ्रेंड है। एक चीज़ आप लोग स्टार्टिंग में ही नोट कर लीजिए, अगर मैं कहीं पे नरेटर बोलूँ या फिर Premchand तो आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों सेम है। तो आइए शुरू करते हैं इसे। ये कहानी Premchand के समय की है। उस टाइम पे हमारे यहाँ पे ब्रिटिश रूल हुआ करता था। उनके टाइम पर हर डिस्ट्रिक्ट में अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हुआ करते थे। Premchand यानी हमारे नरेटर के जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर थे वो बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान और तेज तर्रार व्यक्ति थे। उन्होंने पुराने सिक्के और हिस्ट्री के फील्ड में काफ़ी रिसर्च किया था। भगवान ही जाने वो अपने ऑफिशियल ड्यूटीज़ के बीच इन रिसर्च वर्क के लिए कैसे समय निकाल लेते थे। Premchand ने उनके रिसर्च के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा था और उनके सीक्रेट एडमायरर भी थे, यानी उनके बहुत बड़े फ़ैन थे, लेकिन डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को ये बात पता ही नहीं थी। आखिर वो थे भी तो एक डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर और Premchand कहाँ एक छोटे से लेखक, इसलिए Premchand कभी उनसे मिलने भी नहीं गए थे। नरेटर को ये पूरी उम्मीद थी कि अगर उन्होंने पहले मिलने के लिए अपना कदम बढ़ाया तो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर और बाकी सारे लोग इसे गलत समझेंगे, और नरेटर इसके लिए बिल्कुल भी रेडी नहीं थे। यहाँ तक कि हमारे नरेटर ऐसे इंसानों में से थे जो किसी भी सरकारी अधिकारी को पब्लिक मीटिंग में भी संबोधित करने के लिए नहीं बुलाते थे। जब भी नरेटर कहीं ये सुनते थे कि किसी स्कूल या हॉस्पिटल का नाम किसी गवर्नमेंट ऑफिसर के नाम पे रखा गया है तो उन्हें अपने देशवासियों की सोच को देखकर बड़ा दुख होता था। लेकिन एक बार क्या हुआ कि डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर ने खुद ही Premchand को मिलने के लिए अपने घर पे बुला लिया। इस बात से नरेटर बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए और एक डवाडोल स्थिति में पड़ गए। जिन भी दोस्तों से नरेटर ने सलाह मांगी, सबने उन्हें ना जाने की ही सलाह दी। कुछ दोस्तों का तो ये कहना था कि अगर किसी ऑफिशियल मैटर के लिए बुलाया जाता तब तो जाना ही पड़ता, लेकिन यहाँ तो नरेटर को एक प्राइवेट इंटरव्यू के लिए बुलाया गया था। जाना न जाना ये तो नरेटर पे डिपेंड करता था। कुछ लोगों का तो ऐसा भी कहना था कि वहाँ जाकर नरेटर को इंसल्ट झेलना पड़ेगा। उनके हिसाब से अगर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को नरेटर से मिलने की इतनी ही दिलचस्पी थी तो वो खुद क्यों नहीं आ गए। एक ने तो यहाँ तक कह दिया कि जब ये अपनी वाइफ्स के साथ रहते होंगे तब भी ये गवर्नमेंट ऑफिसर की तरह दिखना नहीं भूलते होंगे।
नरेटर के एक दोस्त, जिनको गवर्नमेंट ऑफिसर्स का मजाक बनाने में बहुत मज़ा आता था, वो एक कहानी सुनाना शुरू कर देते हैं। एक बार एक गवर्नमेंट ऑफिसर अपने इन लॉज यानी ससुराल अपनी वाइफ को लाने के लिए गया था। जब फादर इन लॉ ने ऑफिसर से ये कहा कि वे अपनी बेटी को एक और मंथ के लिए रखना चाहते हैं, तो अगले ही दिन उस ऑफिसर ने गुस्से में अपने फादर इन लॉ के लिए अरेस्ट वारंट भिजवा दिया। फिर उसके बाद वो बूढ़ा पिता अपनी बेटी को अगले ही दिन उसके हस्बैंड यानी गवर्नमेंट ऑफिसर के पास छोड़ आया और माफ़ी भी मांगी। नरेटर के दोस्तों के हिसाब से गवर्नमेंट ऑफिसर्स बहुत ही ज़्यादा स्नूटी होते हैं, जो खुद को सबसे ऊपर समझते हैं, इसलिए नरेटर को उन सबसे दूर ही रहना चाहिए। नरेटर के दोस्तों ने उन्हें ये भी सलाह दी कि जब उन्हें डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर का कोई असिस्टेंट नहीं बनना है और ना ही उन्हें अपने बेटे के लिए कोई सिफारिश करनी है, तो नरेटर के लिए यही बेहतर होगा कि वे डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर से ना मिले। Premchand तो प्रोफेशन से एक राइटर थे, तो अगर उन्होंने कभी कोई ऐसा आर्टिकल लिख दिया जिससे लोगों के बीच आक्रोश पैदा हो जाए, तो उन्हें सीधा अरेस्ट करके जेल में डाल दिया जाएगा और कोई दया भी नहीं दिखाई जाएगी, वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि वो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को जानते हैं। खैर, नरेटर ने अपने बुद्धिमान दोस्तों की बातों को इग्नोर किया। किसी के रिक्वेस्ट को ठुकरा देना, वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि रिक्वेस्ट करने वाला एक गवर्नमेंट ऑफिसर है, ये नरेटर के मैनर के खिलाफ थी। ये बात तो थी कि अगर वे खुद नरेटर से मिलने आते तो उनकी इज्जत कम नहीं हो जाती, लेकिन वो भी एक डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर थे और कहाँ नरेटर एक साधारण से राइटर। ये इंग्लैंड और अमेरिका नहीं है जहाँ प्राइम मिनिस्टर भी किसी राइटर से मिलना सम्मान की बात समझते थे। ये इंडिया है जहाँ अमीरों की चलती है और पोइट्स बिना बुलाए ही समारोह में जाते थे इस उम्मीद से कि शायद उन्हें भी कोई रिवॉर्ड मिले। इन सारी चीज़ों पर सोचने के बाद नरेटर खुद से बोलते हैं, वो एक डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हैं और मैं कहाँ एक मामूली सा राइटर। जब राइटर होने पर मुझे इतना गर्व है तो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को खुद पर कितना गर्व होगा, और हो भी क्यों ना, वो डिस्ट्रिक्ट के वर्चुअल किंग जो ठहरे। ये बातें जो थी सो थी, लेकिन अगर वे नरेटर के घर खुद भी आ गए तो नरेटर को ही बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि उनके घर पर तो एक ढंग का भी चेयर नहीं था जिस पर वो ऑफिसर को बिठा सके। तीन पाइस की बीड़ी पीने के लिए भी नरेटर को 24 घंटे काम करना पड़ता था, तो वे ऑफिसर के महंगे सिगार के लिए पैसे कहाँ से लाते। यहाँ पे पाइस ओल्ड कॉइन्स को कहा जा रहा है। नरेटर को तो ये तक भी पता नहीं था कि वे सिगार किस ब्रांड का पीते थे और कहाँ से खरीदते थे। इससे अच्छा तो यही हुआ कि डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर खुद नरेटर से मिलने नहीं आए, वरना नरेटर के चार पाँच रुपए भी खर्च हो जाते, लेकिन तब भी उन्हें यही लगता कि वे उन्हें ठीक से एंटरटेन नहीं कर पाए, उनकी खातिरदारी नहीं कर पाए। उससे भी ज़्यादा बदकिस्मती तो तब हो जाती जब ऑफिसर के साथ उनकी वाइफ भी आ जाती। नरेटर के जैसे स्वाभिमानी इंसान को तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता कि उनकी बदहाली यानी उनकी पॉवर्टी का मजाक किसी और के ड्राइंग रूम में उड़े।
मतलब ये कि अगर ऑफिसर की वाइफ भी नरेटर के घर पे आ जाती तो घर जाकर हस्बैंड वाइफ अपने ड्राइंग रूम में नरेटर के बारे में बातें करते और मजाक बनाते, जो नरेटर को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। ऐसे में नरेटर के दिल में तो बस एक ही ख्याल आता कि ज़मीन फट जाए और उन्हें अपने अंदर समा ले। यही सारी बातों को सोचने के बाद नरेटर ने ये तय किया कि वे खुद ही ऑफिसर से मिलने जाएंगे। नरेटर कुछ समय के लिए ऑफिसर के साथ रहे और उनसे जनरल चीज़ों के बारे में बातें की। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर का बिहेवियर नरेटर को काफ़ी अच्छा लगता है और उन्हें कंप्लेन करने के लिए कोई भी रीज़न नहीं मिलता। ये एक जनरल मीटिंग थी और इसमें कोई वैसी खास बातें नहीं हुई। नरेटर और ऑफिसर की मीटिंग की बात जल्द ही चारों ओर आग की तरह फैल गई। कुछ लोग तो नरेटर को ऑफिसर का बहुत क्लोज फ्रेंड बताने लगे और कुछ तो यहाँ तक भी कहने लगे कि ऑफिसर हर एक इम्पॉर्टेंट मैटर पर नरेटर के साथ ही डिस्कस करते हैं। नरेटर अगर चाहते तो बड़े ही आराम से इस मौके का फ़ायदा उठा सकते थे। कहते हैं ना कि डूबते को तिनके का सहारा ही काफ़ी होता है। नरेटर की इकोनॉमिक कंडीशन तो वैसे ही बहुत ख़राब थी, वे ऑफिसर से जान पहचान होने का फ़ायदा उठा सकते थे, लेकिन नरेटर को ये गलत लगा, इसलिए उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। बहुत सारे लोग नरेटर के पास अपनी शिकायतें लेकर आते थे, जैसे किसी को पुलिस से परेशानी थी तो किसी को हाई इनकम टैक्स देने में दिक्कत हो रही थी, तो कुछ पुलिस के भेदभाव से परेशान थे। इन सारी चीज़ों का नरेटर के पास एक ही जवाब होता था, ये सारी बातों का मेरे से कोई लेना देना नहीं है। तो ये था the undeserved reward का फर्स्ट पार्ट। इस पार्ट में हमने देखा कि हमारे नरेटर और डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर के बीच जान पहचान कैसे हुई और लोग किस तरह से उनकी प्राइवेट मीटिंग को भाव दे रहे थे। नेक्स्ट पार्ट में हम देखेंगे कि उनकी मीटिंग और नरेटर के डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर के साथ जान पहचान उन्हें किस मुसीबत में डालती है या उन्हें किस मुसीबत से निकालती है। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.